अरे कृष्णा, मैं सेवावती राधिका देवी दासी, आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ, सात्विक रसोई में, आज हम बनाने वाले हैं मेदुवडा, सबकी फेवरिट मेदुवडा, साउत इंदियन डिश, इसके लिए हमें चाहिए दो कप उड़त दाल, ये 5-6 घंटा भिगोया है, इसको हम पीषने वाले हैं, बिना एक इसमें हम थोड़ा सॉल्ट टेस्ट डालेंगे, और पिसेंगे से, उड़त दाल हमने पीष लिया है, अभी हम गरम करेंगे तेल, अब ये जो इंग्रीडियन्स है, ये औप्शनल है, ये ब्लाक पर देल, पर है, और ये जीरा है, और ये चिली और जिंजर का पेस्ट है, तो या तो अब सिर्फ सॉल्ट के साथ बना सकते हैं, मेदुवड़ा, या तो ये अड़ कर सकते हैं, इसको मिक्स करेंगे हम, इसको मिक्स कर लिया है हमने, अब हम हैंज गीला करके पानी में, इतना से एक बॉल लेकरें, वार् Prof. Bitcoin otherwise् है में इसकत्तव कर सकते हैं, ले 堅ते हम बना सकते हैं, टुम मेर गीला कर सकते हैं, वार्शों बना सकते हैं यह इडली रवा है, इसको हम डस्ट करेंगे इसके उपर आप यह बटर पेपर पे रखके शेप कर सकते ओईल तयार है, गरम हो गया इसको धेरे से साइड से छोड़ेंगे इसी तरह से आप बनाएंगे और यह रवा से डस्ट करेंगे इसको दोनों साइड अच्छी तरीका से डस्ट करेंगे बड़े अराम से कोने से इसको छोड़ेंगे इसको ब्राउन तलेंगे दोनों तरफ धीमा आज पे हमारे मेदुवड़ा तल गए है दोनों तरफ ब्राउन हो गए है हम इसको निकालेंगे अभी हम तुलसी पत्ता रखके भोग लगाने वाले है देखिए बड़ी आसान सी रेसिपी है आप भी जरूर ट्राई कीजिए अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए और साती साथ देखते रहे है सात्विक रसुई क्यूंकि जैसे खाएंगे अन वैसे होगा मन हरे क्रिष्णा मेदू अड़ा बनाने के लिए हमें चाहिए पानी में 5-6 गंटे भिगोये हुए उरद दाल, 2 कप, नमक, स्वादनुसार, तेल तलने के लिए अदक मिर्च का पेस्ट, 1 चुथाई छुटा चमच, काली मेरी, 10-12, जीरा, 1 चुथाई छुटा चमच, पानी, रवा, आदा क एक मिकसर जार में उरद दाल और नमक दाल कर पीस ले, एक पैन में तलने के लिए तेल गरम करने रखे, पीसे हुए उरद दाल में अदक मिर्च का पेस्ट, काली मेरी और जीरा डाले और उसे अच्छे से मिला ले, फिर हातों में पानी लगाए और निम्बू जितना मिश् उसे पल्टे और दोनों तरफ अच्छे से तल ले, जब तक कि वे सुनेरा रंग और क्रिस्पी ना हो जाए, बन जाने पर उसे प्लेट में निकाल ले, हमारा मेदू वड़ा हरी नारिल की चटनी के साथ सौव करने के लिए तयार है